Hello everyone, I am doctor Kanishka Kaushik, welcome you all on Toppers Stop. So ये वीडियो जो है वो आज के Bengal इलेक्शन से रिलेटेड है, क्योंकि हमने देख ही लिया है कि जिस तरीके से अभी रिजल्ट्स की अनाउंसमेंट होने वाली है और जो ट्रेंड चल रहा है वो ये है कि टीएमसी जो है वो Bengal में एक विनिंग पार्टी की तरीके से आएगी और जो बीजेपी है वो पीछे रह गई है। तो बट यहाँ पे क्वेश्चन ये उठता है कि जो टीएमसी तो जीत गई, चलिए ठीक है मान लिया हमने इस बात को, बट उसके बाद जो है जो कॉन्स्टिट्यूएंसी जिससे MamataBanerjee खड़ी हुई थी, Nandigram जो था जगह, और उसी में उनके जो कॉम्पिटिटर थे जो कि शुभेंदु नाम के कैंडिडेट थे, तो इन दोनों के बीच में जो है आई यहाँ पे कि प्रॉब्लम की सीट्स की प्रॉब्लम आई यहाँ पे कि किस तरीके से जो है MamataBanerjee पीछे चल रही थी शुभेंदु से कंपेयर टू कि कितना सीट्स जो है वो MamataBanerjee को जीतने के लिए चाहिए था, ठीक है। अब यहाँ पे क्वेश्चन उठता है और जो हमारा आज का टॉपिक भी है कि अगर MamataBanerjee उस सीट से हार जाती हैं या हार चुकी हैं जब तक आप इस वीडियो को देख रहे हैं, तो फिर वो क्या Chiefminister बनने के लिए एलिजिबल होंगे West Bengal के अंदर। तो इन्हीं सारे जो आर्टिकल्स हैं हमारे इससे रिलेटेड पॉलिटी के अंदर, उन सबको अपने एग्जाम्स के लिए डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन यही है, अब देखते हैं कि क्या-क्या इसके प्रोविजन है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे आता है आर्टिकल 163 एंड 164। आर्टिकल 163 और जो 164 होता है, जब हम स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली की बात करते हैं या फिर जो रियल हेड होता है स्टेट में, that is Chiefminister, उसका जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होता है उससे डील करते हैं। तो पहले तो आपको आर्टिकल 163 और 164 अच्छी तरीके से रट लेने हैं, ये आपको आपकी पॉलिटी के लक्ष्मीकांत में भी मिलेगी और यहाँ पे भी आपको मिल रहे हैं, ठीक है। तो देखिए ये जो आर्टिकल 163 और 164 है वो ये कहते हैं कि जो Chiefminister का इलेक्शन होता है वो एक पॉपुलर बेसिस पे जो है डेमोक्रेसी के थ्रू होता है कि वोटिंग की, बट उसके बाद जो है स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर मेजोरिटी के थ्रू जो है Chiefminister को इलेक्ट किया जाता है, ठीक है। ये जो प्रोसीजर होता है पूरा का पूरा, ये वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के बेसिस पे जो लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर होगा उसके थ्रू एस्टेब्लिश किया जाता है। और ये जो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस होता है ये सजेस्ट किसके थ्रू किया जाता है, तो देखिए जो उस स्टेट की अपॉइंटिंग अथॉरिटी है, अपॉइंटिंग अथॉरिटी कौन है, अगर हम नॉर्मल स्टेट्स की बात करते हैं तो हमारे गवर्नर हो गए, और अगर जैसे हम दिल्ली की बात करते हैं तो अपॉइंटिंग अथॉरिटी कौन हो जाएंगे, हमारे प्रेसिडेंट हो जाएंगे, ठीक है। तो जो अपॉइंटिंग अथॉरिटी गवर्नर होते हैं वो यहाँ पे वोट ऑफ कॉन्फिडेंस को एस्टेब्लिश करते हैं। इलेक्शंस की मेजोरिटी के थ्रू जो है Chiefminister को इलेक्ट किया जाएगा और यहाँ पे जो मिनिस्टर 6 कॉन्जिक्यूटिव मंथ्स के लिए पीरियड के लिए मेंबर ऑफ लेजिस्लेचर या फिर काउंसिल के नहीं रहेंगे तो फिर बाद में वो Chiefminister नहीं बन सकते या फिर वो मिनिस्टर का जो एक पोस्ट होता है उसको भी नहीं रख सकते। ये दिया गया है आर्टिकल 163, 164, मतलब कि एक जो मेंबर है, एक जो मिनिस्टर है उसको अगर अपनी पोस्ट होल्ड करनी है तो उसको 6 मंथ्स के अंदर असेंबली या फिर काउंसिल का मेंबर बनना होगा, वरना फिर वो उनका पोस्ट सीज हो जाएगा, ठीक है। तो अब क्वेश्चन उठता है कि अगर मिनिस्टर या फिर जो Chiefminister होते हैं उनको मेंबर ऑफ असेंबली बनना है और काउंसिल बनना है, बट कॉन्स्टिट्यूएंसी में वो हार चुके हैं तो क्या होगा? तो मतलब पॉपुलर मैंडेट के थ्रू जो है उनको रिजेक्ट किया गया है, तो क्या वो सीएम बनने या फिर पीएम बनने के अधिकारी हैं? तो टेक्निकली इस क्वेश्चन का आंसर जो होता है वो येस होता है, बट अगर हम मोरली देखें तो उसका आंसर नो होता है, क्योंकि जब जनता ने ही उनको हरा दिया, उनको पसंद नहीं करा, चूज नहीं किया, तो डेमोक्रेसी के अंदर किस तरीके से वो एक हेड ऑफ द स्टेट या फिर हेड ऑफ द नेशन बन सकते हैं, ठीक है। तो टेक्निकली ही बात करके चलते हैं जो अभी Bengal के अंदर होने भी वाला है, आप कुछ दिनों में देखेंगे। तो यहाँ पे क्या होता है कि वो पर्सन या फिर वो फीमेल या फिर मेल पर्सन जो अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी से हार गए हैं बट उनको सीएम या पीएम बनना है, तो उनको इलेक्शन जो है वो दोबारा लड़ने होंगे। तो क्या आपको लगता है कि Bengal के अंदर दोबारा इलेक्शंस होंगे, दोबारा कोरोना का इस तरीके से वेव्स आएंगी? तो ऐसा नहीं होगा, सिर्फ एक सीट से जो है उन पर्सन को लड़ना होगा। तो एक सीट के इलेक्शन जो है वो किस तरीके से होंगे? तो यहाँ पे क्या होता है बेसिकली जो, अम, प्रोसीजर फॉलो किया जाता है, आर्टिकल 173 जो है वो यहाँ पे फोर्स में आता है। कोई जो एमएलए होता है उस विनिंग पार्टी का, वो अब रिजाइन दे देगा अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी से। जब वो रिजाइन देगा अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी से तो वहाँ पे क्या होगा, दोबारा इलेक्शन कराए जाएंगे। वो इलेक्शन जो है वो लड़ेगा वो पर्सन जो आगे Chiefminister बनना चाहता है उसी कॉन्स्टिट्यूएंसी से आगे। और वो जो कॉन्स्टिट्यूएंसी होती है वो बहुत पावरफुल कॉन्स्टिट्यूएंसी होती है जहाँ पे जीतने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो अगेन जो है वो एक सीट के लिए इलेक्शन होगा, जो पर्सन है जिसको सीएम बनना है वो जीत जाएगा। अब वो मेंबर बन चुका है असेंबली का और अब वो मिनिस्टर बनने के अधिकारी भी है और Chiefminister बनने के भी अधिकारी है। इसका जो आप एग्जाम्पल देख सकते हैं वो ये देख सकते हैं कि किस तरीके से अखिलेश यादव और जो मायावती थी दोनों ने आर्टिकल 173 के क्लोज 3 को यूज़ किया था, जिसमें कि वो जो लेजिस्लेटिव काउंसिल थे उनके मेंबर बन गए थे एज अ नॉन एमएलए, ठीक है। तो ये वाले प्रोविजंस हमने देख लिए, ये सारे आर्टिकल्स भी आपको याद रखने हैं। उसके बाद जब हम आते हैं और एग्जांपल्स की बात करते हैं तो ये वाला जो डाटा है ये 2017 का है, ये डायरेक्टली मैंने एक न्यूज़पेपर से लिया है। तो उत्तराखंड के जो सीएम हरीश रावत और जो गोवा के थे लक्ष्मीकांत पर्रिकर थे, वो दोनों ही अपनी सीट से हार गए थे। तो ये जस्ट मैं एग्जांपल आपको इसलिए दे रही हूँ कि ऐसा पहली बार नहीं होगा, ऐसा बहुत बार हो चुका है चीफ मिनिस्टर्स के केस में, ठीक है। अब बात करते हैं अपने स्टैटिक पोर्शन की, दैट इज Chiefminister और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर से रिलेटेड आपके लक्ष्मीकांत में क्या गिवन है और आपको क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें पढ़नी है। हम यहाँ पे सिर्फ नॉर्मल जो इंपॉर्टेंट चीज़ें उनको डिस्कस करेंगे। तो देखिए पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट के अंदर गवर्नर जो होते हैं वो नॉमिनल एग्जीक्यूटिव होते हैं और वहीं पे अगर हम नेशन लेवल की बात करते हैं तो वहाँ पे प्रेसिडेंट नॉमिनल एग्जीक्यूटिव होते हैं और Chiefminister जो होते हैं वो स्टेट में रियल एग्जीक्यूटिव होते हैं और प्राइम मिनिस्टर जो है वो यूनियन लेवल पे रियल एग्जीक्यूटिव होते हैं। ये पॉइंट जो है मैंने आपको क्यों बताया, क्योंकि आई थिंक 2015 या 16 के UPSC सिविल सर्विसेज प्री में जो है ये स्टेटमेंट डायरेक्टली दे रखी थी और आपसे क्वेश्चन पूछ रखा था। उसके बाद क्या है कि देखिए Chiefminister जो हैं जब वो ऑफिस में एंटर होंगे उनसे पहले उनको एक शपथ लेनी होगी, ओथ लेनी होगी, और वो किसके थ्रू कराई जाती है, गवर्नर के थ्रू कराई जाती है और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की। अगर हम अपॉइंटमेंट की बात करते हैं तो देखिए कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ये वाला पॉइंट जो है ये आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। डायरेक्टली अगर आप मान लीजिए कि इंस्टीट्यूट्स की टेस्ट सीरीज के लिए जाते हैं तो उसमें तो ये वाला पॉइंट आपको भर भर के मिलेंगे, मतलब कि ऑप्शंस के अंदर। तो कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसके अंदर कोई भी स्पेसिफिक प्रोसीजर नहीं दे रखा कि किस तरीके से किसी Chiefminister का सिलेक्शन और अपॉइंटमेंट किया जा सकता है। तो ये वाली स्टेटमेंट रट लीजिए बिल्कुल अच्छे से। और वहीं पे आर्टिकल 164 ये कहते हैं कि Chiefminister की जो अपॉइंटमेंट होती है वो गवर्नर के थ्रू होती है, जो हमने बिल्कुल स्टार्टिंग की स्लाइड में पढ़ा था। तो आर्टिकल 164 करना है। उसी के साथ जो गवर्नर होते हैं वो लीडर ऑफ मेजोरिटी पार्टी को लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर Chiefminister की तरीके से बना, Chiefminister बनाते हैं। ये भी आपका आर्टिकल 164 के अंदर आ गया। बट अगर मान लीजिए कि इलेक्शंस हो गए बट जो है लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर किसी को भी मेजोरिटी नहीं मिली, क्लियर मेजोरिटी नहीं मिली, तो उस टाइम में क्या होगा, तो उस टाइम में गवर्नर जो है वो अपना पर्सनल डिस्क्रिशन जो है उसको फॉलो करेंगे। अब यहाँ पे क्या होता है कि दो तरीके के डिस्क्रिशंस होते हैं। एक होते हैं पर्सनल, कि अपनी खुद की सोच समझ से इंसान एक डिसीजन लेता है और उसको इम्प्लीमेंट करता है, और एक होता है कंपल्सरी डिस्क्रिशन कि भाई आपके ऊपर ये कंपल्शन है कि आपको ये करना ही करना है, नाम उसको डिस्क्रिशन का दे दिया गया, अपनी मर्जी का दे दिया गया। तो यहाँ पे ये वाला पॉइंट आपको अच्छे से याद रखना है कि पर्सनल डिस्क्रिशन जो है वो यूज करके सिलेक्शन और अपॉइंटमेंट Chiefminister का किया जाता है। उसी के साथ अगर हम देखते हैं कि मान लीजिए सडनली कोई Chiefminister है, उनकी डेथ हो जाती है ऑफिस में, या फिर वो किसी वजह से जो है वो ऑफिस की अपनी सीट को छोड़ देते हैं, तो उस टाइम में क्या होगा, तो उस टाइम में भी गवर्नर जो है वो इंडिविजुअल जजमेंट के बेसिस पे जो है Chiefminister को अपॉइंट करेंगे और बाद में उसका इलेक्शन हो जाएगा। ठीक है, अब power and functions of Chiefminister की बात करते हैं तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के कंपेयर रिलेशन में अगर हम इस चीज़ की शुरुआत करते हैं तो यहाँ पे देखिए, अब मैं आर्टिकल्स आपको चारों बताऊंगी, अ, यूनियन और स्टेट के कंपेरिजन करके, बट उससे पहले आपको ये बात पता होनी चाहिए कि गवर्नर जो होते हैं वो उन्हीं पर्सन को मिनिस्टर के तरीके से अपॉइंट करते हैं जो कि Chiefminister के थ्रू रिकमेंड किए जाते हैं। यहाँ पे गवर्नर अपना खुद का डिस्क्रिशन यूज नहीं कर सकते। और उसी के साथ जैसे कि अभी हम देख रहे थे कि बीजेपी गवर्नमेंट में जो स्मृति ईरानी है उनका एग्जांपल लेके चलते हैं, तो उन वो कभी भी अपनी जो डिपार्टमेंट हुआ करते थे उनको अच्छे से नहीं निभा पाती थी अपनी ड्यूटीज़ को, तो उनके जो पोर्टफोलियो थे, उनका जो डिपार्टमेंट था वो बार-बार बदला गया था। तो ये जो पोर्टफोलियोज का रीशफल होता है या फिर एक नया पोर्टफोलियो, नया डिपार्टमेंट जो मिनिस्टर को दिया जाता है, वो भी कौन डिसाइड करता है, Chiefminister. और यूनियन लेवल पे कौन डिसाइड करते हैं, पीएम करते हैं, और फिर जो पोर्टफोलियोज है उनका रीशफल कर दिया जाता है। उसी के साथ मान लीजिए कि अगर कोई मिनिस्टर है उसको रिजाइन करना है तो उस टाइम में, या फिर मतलब कि किसी मिनिस्टर को डिसमिस कराना है तो ये भी Chiefminister ही जो है वो गवर्नर को जाके बताएंगे। उसी के साथ अगर हम अदर फंक्शंस की बात करते हैं तो जो स्टेट प्लानिंग बोर्ड होते हैं उनके चेयरमैन कौन होते हैं, Chiefminister होते हैं। This is important point. उसी के साथ जो जोनल काउंसिल्स बनाए जाते हैं उसमें जो Chiefminister होते हैं वो वाइस चेयरमैन के तरीके से काम करते हैं। क्या वो पूरे टाइम के लिए वाइस चेयरमैन रहते हैं? तो ऐसा तो नहीं हो सकता, क्योंकि जोनल काउंसिल्स के अंदर तो सभी स्टेट्स को इंपॉर्टेंस देनी होगी। तो यहाँ पे रोटेशन के थ्रू जो है वो एक साल के टाइम पीरियड के लिए एक बारी जो है वो कोई भी स्टेट के जो चेयरमैन हो, सॉरी, जो Chiefminister होंगे, सॉरी, तो वो वाइस चेयरमैन बन जाएंगे। और उसी के साथ जो है वो इंटर स्टेट काउंसिल के मेंबर होते हैं और नेशनल डेवलपमेंटल काउंसिल जो है उसके मेंबर भी होंगे, जो कि inter state council, national development council किसके थ्रू हेड की जाती है? प्राइम मिनिस्टर के थ्रू हेड की जाती है, ठीक है। नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल तो अब नहीं रही। उसके बाद जो है चीफ स्पोक्समैन होते हैं वो स्टेट गवर्नमेंट के। उसी के साथ मान लीजिए कि अगर कोई इमरजेंसी लाइक सिचुएशन जो है वो स्टेट के अंदर हो जाती है तो क्राइसिस मैनेजर इन चीफ जो होते हैं वो Chiefminister ही रहेंगे और as a leader of the state जो है वो different different sections of people से मिलेंगे और उनकी प्रॉब्लम्स को समझना और सोचना उनके हाथ में होता है। अब काउंसिल ऑफ मिनिस्ट्री की बात करते हैं तो टोटल नंबर ऑफ मिनिस्टर्स कितने होंगे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के अंदर, उसका क्या स्ट्रेंथ रहेगी, ये आपको अपने एग्जाम के लिए अच्छे तरीके से याद रखना है। तो देखिए काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो होता है उसमें Chiefminister को इंक्लूड किया जाता है। जब हम स्ट्रेंथ की बात करते हैं तो वो 15% से ज़्यादा एक्सीड नहीं होने चाहिए। मतलब कि लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर मान लीजिए कि 100 की स्ट्रेंथ है तो उसका 15% कितना हो गया, 15 हो गया, तो 15 जो है वो मिनिस्टर की स्ट्रेंथ होनी चाहिए जिसके अंदर Chiefminister को भी हम इंक्लूड करेंगे, ठीक है। बट यहाँ पे एक प्रोविजन और दिया गया है कि ये जो 15 है, जैसे कि हमने एक नॉर्मल हाइपोथेटिकल सिचुएशन ली तो उसमें क्या होगा कि जैसे 15 की ये, अ, मिनिस्टर की स्ट्रेंथ हो गई, ये जो स्ट्रेंथ है ये 12 से कम नहीं होनी चाहिए इंक्लूडिंग Chiefminister. अगर वो 12 से कम मिनिस्टर की स्ट्रेंथ हो गई तो उसको एलिजिबल नहीं माना जाएगा। तो ये वाला डाटा भी याद रखना है। ये जो प्रोविजन था कि भाई 12 से कम नहीं होनी चाहिए और जो है वो 15% स्ट्रेंथ होनी चाहिए, ये प्रोविजन जो था वो ninety first amendment act of 2003 के थ्रू ऐड किया गया था, तो ये आपको याद रखना है। उसी के साथ आज मैं कहना भूल गई फर्स्ट पेज पे, अगर आपको पीडीएफ चाहिए हमारे लेक्चर्स की और बाकी भी नोटिफिकेशंस आती रहती है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को जाकर जरूर ज्वाइन कीजिए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब यहाँ पे हम तीन आर्टिकल्स को डिस्कस करते हैं, आर्टिकल 163, 164 एंड 167। तो आर्टिकल 163 के अंदर जो है गवर्नर को एडवाइस किया जाता है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के थ्रू, Chiefminister के थ्रू कि आप इस इस तरीके से काम कीजिए। जैसे कि हमने देखा ना कि नॉमिनल हेड है जो गवर्नर है, तो वो आर्टिकल 163 के अंदर होगा। तो गवर्नर जो है वो अपनी डिस्क्रिशन से जो है अगर एक्ट करना चाहता है, मान लीजिए कुछ फंक्शंस ऐसे होते हैं जिसमें गवर्नर को खुद के पर्सनल डिस्क्रिशन दी जाती है, तो उस टाइप में काउंसिल की एडवाइस जरूरत नहीं पड़ती। उसके बाद आर्टिकल 164 जो है उसमें गवर्नर Chiefminister को अपॉइंट करते हैं और लेटर Chiefminister जो है वो रिकमेंड करते हैं गवर्नर को कि मिनिस्टर्स को अपॉइंट कीजिए। ये सारी चीजें आर्टिकल 164 के अंदर होती है। और वहीं पे आर्टिकल 167 की बात करते हैं तो Chiefminister जो है जितने भी एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजंस लेते हैं या फिर वो लेना चाहते हैं तो वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के थ्रू जो है वो किसको, गवर्नर को इस चीज के बारे में बताएंगे, कम्युनिकेट करेंगे। ये आर्टिकल 167 के अंदर आता है। तो ये तीनों आर्टिकल्स आपको याद रखने हैं। वहीं पे एक थोड़ा सा छोटा सा कंपैरिजन कर लेते हैं यूनियन और स्टेट के बीच में ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। और देखिए ये वाली जो अप्रोच होती है वो सबसे बेस्ट होती है। जैसे कि आप गवर्नर पढ़ रहे हैं तो उसके साथ ही आप प्रेसिडेंट पढ़ लीजिए, उसी के साथ सीएम पढ़ रहे हैं तो पीएम पढ़ लीजिए, तो ये और जब आप लेजिस वो करते हैं स्टेट असेंबली पढ़ते हैं उसके साथ पार्लियामेंट चैप्टर पढ़ लीजिए, तो इससे आपका जो टाइम होता है वो फिफ्टी परसेंट सेव हो जाता है और आप ईजिली चीज़ों को कर सकते हैं। इस तरीके की टेबुलर फॉर्म में आप करिए उसको। तो आर्टिकल वन सिक्सटी थ्री जो है वो यूनियन के अंदर आर्टिकल सेवेंटी फोर जो है उसके साथ एनालोगस है, मतलब कि सेम है, जिसमें कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो है वो एडवाइस करेंगे गवर्नर को। यहाँ पे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर किसको एडवाइस करते हैं, प्रेसिडेंट को करते हैं यूनियन के बेसिस पे। वहीं पे आर्टिकल 164 जो हमने डिस्कस किया वो आर्टिकल 75 इन द यूनियन से एनालोगस है। आर्टिकल 166 जो है, आर्टिकल 166 में क्या कहा जाता है कि गवर्नमेंट ऑफ अ स्टेट है या फिर गवर्नमेंट ऑफ अ नेशन जो है वो किस तरीके से अपने बिजनेस को कंडक्ट करता है, वो आर्टिकल 166 और आर्टिकल 77 के अंदर यूनियन गवर्नमेंट के फॉर्म में हो जाएगा। और वहीं पे लास्ट में आर्टिकल 167 जो है वो यूनियन के आर्टिकल 78 से एनालोगस होता है, जिसमें कि जितने भी इंफॉर्मेशन जो होती है या फिर मतलब कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो डिसीजन लेते हैं तो वो सारी ड्यूटीज़ जो होते हैं वो Chiefminister की होती है कि गवर्नमेंट को इन्फॉर्मेशन देना। तो उसी के साथ हमारी जो वीडियो है वो कंप्लीट होती है। वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you so much.